तो रिसेंटली एक सिक्योरिटी फर्म की रिपोर्ट आई है जिसमें बताया गया है कि chinese hackers ने इंडिया में वैक्सीन बनाने वाले सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया और Bharat Biotech को टारगेट किया है। और इस सबसे हमें यह भी पता चल जाता है कि मॉडर्न वारफेयर में खाली आर्मी, नेवी, एयरफोर्स ही नहीं बल्कि स्पेस और साइबर वर्ल्ड को भी ऐड कर लेना चाहिए। तो नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब, मैं आपका दोस्त और होस्ट उमित और स्टडी Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पे, पर सबसे पहले स्टडी Glows के टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए and follow me on Instagram, Twitter और Facebook for any of your queries. तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक क्वेश्चन से। आप सबको याद होगा 27 मार्च 2019 को इंडिया के इसरो ने ए सैट मिशन या anti satellite missile mission launch किया था। तो इस मिसाइल मिशन का नाम क्या था? और इस क्वेश्चन के ऑप्शंस हैं मिशन शक्ति, I R N S S, Chandrayaan या एस्ट्रोसैट। इस क्वेश्चन का सही आंसर आप सभी को मिलेगा वीडियो के एंड में, तो स्टे ट्यून। अब बात करें साइबर वॉरफेयर या साइबर अटैक्स की, तो चाइना इस सब में इंडिया से काफ़ी ज़्यादा आगे है। और चाइना इंडिया को ही नहीं बल्कि यूनाइटेड स्टेट्स और काफ़ी सारी यूरोपियन कंट्रीज़ को भी टारगेट करता है। अब बात करें स्पेसिफिकली इंडिया की, तो चाइना ने काफ़ी बार इंडियन एजेंसीज़ के जो सर्वर्स हैं उन्हें ब्रीच किया है। फिर चाहे वो 2009 के नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर के सर्वर्स हों या 2012 में मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स और मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स की वेबसाइट हो। और इसके बाद भी काफ़ी बार चाइना ने डीआरडीओ, पीएमओ की वेबसाइट, बीएसएनएल, इसरो और इवन इंडियन एयरफोर्स के सर्वर्स को ब्रीच करने की कोशिश की है। और गलवान वैली क्लैश होने के बाद ये सारे साइबर अटैक्स चाइना की तरफ से काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दिए गए हैं, जिसमें चाइना ने स्पेसिफिकली इंडिया के इसरो और इंडिया की नेशनल पावर ग्रिड को डायरेक्टली टारगेट किया है। अब आप लोग कहेंगे कि इंडिया की इतनी बड़ी एजेंसीज पे साइबर अटैक करना कोई इतना आसान काम है, तो इसका आंसर है यस, क्योंकि हमारे इंडिया में अभी उस लेवल की ना तो अवेयरनेस हुई है और ना ही हमने अभी तक वैसे लॉज फ्रेम किए हैं। और नीड ऑफ the our यही है कि हम वेस्टर्न कंट्रीज से सीख कर अपने डेटा को बचाने के लिए प्रोटेक्टिव मेजर्स लें। अब बात करें रिसेंट न्यूज़ की, तो चाइना के एक हैकिंग ग्रुप ने इंडिया के दो मेजर वैक्सीन प्रोड्यूसिंग इंस्टीट्यूट्स के IT systems को टारगेट किया है। और इसका रीज़न काफ़ी सिंपल सा है, क्योंकि जितनी भी कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन्स पूरे वर्ल्ड में बन रही हैं उनकी ऑलमोस्ट सिक्सटी परसेंट खाली इंडिया में ही बनाई जा रही हैं। और ऐसा पहली बार भी नहीं है। आप सभी लोगों को याद ही होगा कि अराउंड ए मंथ पहले सीरम इंस्टीट्यूट के पुणे वाले हेडक्वार्टर्स में आग भी लग गई थी, जिससे अप्रॉक्सीमेटली वन थाउजेंड करोड़ रुपए का नुकसान भी हुआ था। और उस टाइम भी चाइना को डायरेक्टली एक्यूज़ नहीं किया गया था, लेकिन कुछ कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज इस आइडिया को सपोर्ट कर रही थी। और इस टाइम भी गोल्डमैन सैक्स बैक्ड साइफर्मा ये एक्यूज़ कर रही है कि चाइना ने इन दोनों वैक्सीन मेकर्स को टारगेट किया है। और स्पेसिफिकली बात करें तो चाइना के A P T ten hacking group ने इंडियन फार्मास्यूटिकल कंपनीज के इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को गैदर करने के लिए और इन दोनों कंपनीज पर कॉम्पिटिटिव एज पाने के लिए ये सब अटैक्स किए हैं। और ये रिपोर्ट पब्लिश होने के कुछ ही देर में यूनाइटेड स्टेट्स के कांग्रेसमैन ये डिमांड कर रहे थे कि बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन को चाइना के अगेंस्ट स्टैंड लेना चाहिए इंडिया का साथ देते हुए, क्योंकि यूनाइटेड स्टेट्स भी आए दिन इन सब साइबर अटैक्स का शिकार होता रहता है। अब बात करें world's convention on cyber crimes की, जो बुडापेस्ट कन्वेंशन के नाम से भी जानी जाती है। इसे काफ़ी सारी कंट्रीज़ ने साइन किया है, लेकिन इंडिया ने अभी तक बुडापेस्ट कन्वेंशन को साइन नहीं किया है। और इसका मेन रीज़न यही है कि 2001 में जब ये कन्वेंशन साइन की गई थी उस टाइम पे इंडिया ने पार्टिसिपेट नहीं किया था और इसमें अभी भी कुछ क्लॉज ऐसे हैं जो इंडिया ऐड करवाना चाहती है। अब बात करें आज के क्वेश्चन की, तो उसका सही आंसर था मिशन शक्ति, जिसमें इंडिया ने खुद ही की एक लो अर्थ ऑर्बिट में घूम रही सैटेलाइट को टारगेट किया था। तो आशा करता हूँ आप सबको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आई है तो इस वीडियो को लाइक करें और स्टडी ग्लोस चैनल को सब्सक्राइब करें। This is Umit Verma signing off.